दोस्तों, मैं पिछले 15-16 साल से लगभग जो है Credit Card को यूज़ करता हूँ। अलग अलग बैंक के अलग अलग Credit Card मेरे पास हैं, लेकिन इस मंथ जो मेरे साथ हुआ वो काफ़ी शॉकिंग था। एक बार तो मुझे यकीन भी नहीं हुआ कि ऐसा हो सकता है। मेरी Credit Card कंपनी जो है मेरे ऊपर साढ़े तीन सौ परसेंट इंटरेस्ट लगाया। इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ पूरी इन्फॉर्मेशन, क्या गलती मैंने की थी जिसकी वजह से मेरे ऊपर जो है साढ़े तीन सौ परसेंट इंटरेस्ट लगाया गया है, और ये गलती आपको नहीं दोहरानी है। और आप ये गलती कर लेते हैं तो किस तरीके से जो ये इंटरेस्ट है साढ़े तीन सौ परसेंट इसको माफ़ करवा सकते हैं। ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली है दोस्तों, तो वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना, क्योंकि ये एक रियल फैक्ट, एक रियल जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। इन फ्यूचर आपके साथ ऐसा ना हो इसलिए ये शेयर कर रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से, वीडियो को जरूर लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल बटन सब्सक्राइब का प्लीज उसको दबाएं। आप वीडियो देख लेते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछना है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप सभी को दे देता हूं। चैनल पे जो है पांच हजार रुपये गिव अवे चला हुआ है, उसको किस तरीके से आप जीत सकते हैं उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि मेरी Credit Card कंपनी ने किस वजह से साढ़े तीन सौ परसेंट इंटरेस्ट मेरे ऊपर लगाया है। तो इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं सितंबर मंथ में। सितंबर मंथ में जब मेरे एसबीआई Credit Card की जो स्टेटमेंट आई उसकी जो टोटल अमाउंट थी वो इकसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये थी, जो कि बारह अक्टूबर को मुझे पे करनी थी। अब बारह अक्टूबर को पे करनी थी, ग्यारह अक्टूबर को मैंने जो है अलग अलग ट्रांजेक्शन करके तीस हज़ार की ट्रांजेक्शन करी, एक सौ रुपये की ट्रांजेक्शन करके और एक तीस हज़ार एक सौ पचास रुपये की ट्रांजेक्शन करके मैंने पेमेंट कर दी। अब होता क्या है दोस्तों, जब बाईस अक्टूबर को नई स्टेटमेंट जो है जनरेट होती है तो मेरी आंखें जो है खुली खुली रह जाती है, क्योंकि इन बिटवीन इस मंथ में मैंने सिर्फ एक ट्रांजेक्शन की थी, अराउंड जो है दो हज़ार के आसपास ट्रांजेक्शन थी, लेकिन मेरी स्टेटमेंट जो है छः हज़ार छः सौ सत्तर रुपये के आसपास की आती है। तो मुझे लगता है कि ये जो एक्स्ट्रा जो चार हज़ार रुपये के आसपास जो मुझे लगे हैं ये किस बात के लगे हैं, इसका मुझे कोई आइडिया नहीं था। मुझे ये लगा कि पता नहीं किस चीज़ के चार्ज लगे या कोई ट्रांजेक्शन है जो मैं भूल गया हूँ, मुझे पता नहीं है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया कि अपनी जो है ट्रांजैक्शन चेक की, मैंने अपने स्टेटमेंट को चेक किया, तो मैंने पाया कि मैंने कोई और ट्रांजैक्शन नहीं की है, मेरे ऊपर जो है चार्ज करके लगाया गया टोटल जिसका पैंतीस सौ छियासठ रुपये के आसपास बनता है वो चार्जेस लगाए गए। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये चार्जेस किस चीज़ के हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से तो मैंने पेमेंट ठीक की है। अब इसके बाद होता है क्या कि मैं कस्टमर केयर में कॉल करता हूँ। मैंने कॉल की, कस्टमर केयर से बात की, उनको मैंने बताया कि भाई ऐसा ऐसा मेरे को चार्जेस लगे, किस चीज़ के चार्जेस लगे। तो उन्होंने मेरे को रिप्लाई किया कि आपने जो है फुल पेमेंट नहीं की है। मैंने बोला जो स्टेटमेंट थी उसके हिसाब से मैंने सही पेमेंट की है। उन्होंने बोला नहीं, आपने फुल पेमेंट नहीं की है, आपकी पेमेंट पे जो है इंटरेस्ट लगा है। तो मैंने बोला यार कितनी पेमेंट थी? उन्होंने बताया कि आपकी सितंबर की जो स्टेटमेंट थी वो इकसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये थी, लेकिन अक्टूबर में जब आपने पेमेंट किया तो साठ हज़ार दो सौ पचास रुपये की है, आपने जो है एक हज़ार रुपये कम पेमेंट की है, इसीलिए आपको जो है पैंतीस सौ छियासठ रुपये का जो है फाइन लगाया गया, इंटरेस्ट लगाया गया है। तो इसके बाद दोस्तों मैंने उनको ये बोला कि यार देखिए, मैं जहाँ साठ हज़ार दो सौ पचास रुपये पे कर रहा था वह मैं इकसठ हज़ार दो सौ पचास रुपये भी पे कर सकता हूँ। ये जो एस बी आई का Credit card है मैं पिछले दस बारह साल से यूज़ करता हूँ, मेरी पेमेंट कभी भी ड्यू नहीं हुई है, कभी मैंने लेट पेमेंट नहीं की है, कभी मैंने मिनिमम ड्यू पेमेंट नहीं की है। इस बार हो सकता है कैलकुलेशन में जो है गलती हो गई हो और हो सकता है मैं जल्दबाजी में हूँ, तो इसकी वजह से क्या आप जो रिमेनिंग अमाउंट है जो एक हज़ार रुपये है उस पर इतना इंटरेस्ट लगाओगे? तो उनका जवाब ये था कि जो इंटरेस्ट है वो आपके टोटल बिल अमाउंट पे लगता है, यानी मैं वो साठ हज़ार पे करता नहीं करता, उनको इंटरेस्ट लगाना था। तो मैंने उनको सिंपली यही बोला कि यार अगर आप मैं पे ही नहीं करता तो फिर वो मेरे लिए ज़्यादा अच्छा था, अगर आपने इंटरेस्ट ही लगाना था। तो उन्होंने बोला ये तो आपको पे करना पड़ेगा। अब मैं आपको काम की बात बता देता हूँ, अगर ये इंटरेस्ट इस टाइप का आपको लग जाता है जहाँ आपकी गलती नहीं है, जहाँ थोड़ा सा चांस है और आपकी क्रेडिट हिस्ट्री बिल्कुल क्लीन है, जैसे कि पिछले दस बारह साल में मैंने कभी भी डिले पेमेंट नहीं की है एस बी आई की, ना कभी कोई मिनिमम पेमेंट की है। पहली बार ऐसा था जहां पर मुझसे जो है थोड़ी कैलकुलेशन में गलती हो गई। तो मैंने उनको ये बोला कि ठीक है, आप मेरे को टोटल ड्यू अमाउंट बता दीजिए आज की डेट तक का, अब तक जितना भी ड्यू अमाउंट है मैं पे कर देता हूँ और मेरे इस कार्ड को जो है आप क्लोज कर दो, मुझे ये कार्ड नहीं चाहिए क्योंकि मैं आपका इतना पुराना कस्टमर हूँ, आप ये नहीं समझ रहे हैं। उसके ऊपर आपने जो है मेरे पे साढ़े तीन सौ परसेंट जो है इंटरेस्ट लगा दिया है, जो कि सही नहीं है। उनका कहना यह है कि आप जो है टोटल अमाउंट से कितना भी कम करो, एक रुपया भी कम करोगे तब भी आप पे ये इंटरेस्ट लगेगा टोटल अमाउंट के ऊपर। तो मैंने उनको बोला कि ठीक है, मुझे ये कार्ड क्लोज करना, आप टोटल अमाउंट बता दो, मैं अभी पे करता हूँ। इसके बाद होता है ट्विस्ट। जी हाँ, ट्विस्ट ये होता है दोस्तों, सामने से कस्टमर केयर बोलता है कि ठीक है जी, हम आपकी रिक्वेस्ट लेते हैं क्लोज करने की, आप क्या हंड्रेड परसेंट श्योर हैं इस कार्ड को क्लोज करना चाहते हैं? तो मैंने बोला जी हाँ, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, इस कार्ड को मैं क्लोज करना चाहता हूँ। उन्होंने बोला कि आपकी लिमिट काफ़ी अच्छी है, दो लाख के आसपास मेरी लिमिट है उस कार्ड की, तो आप इसको काफ़ी तरीके से यूज भी करते हैं, बहुत सारे बेनिफिट भी मिलते हैं। तो उन्होंने मेरे को कन्विंस करने की कोशिश की कि मैं इस कार्ड को क्लोज ना करूँ, लेकिन मुझे उनकी सर्विस अच्छी नहीं लगी, क्योंकि यार मैं जहाँ साठ हज़ार रुपये पे कर रहा था वहाँ इकसठ हज़ार भी पे कर सकता था, और पिछले बारह साल में दस साल में मेरी कभी भी पेमेंट रिकॉर्ड ख़राब नहीं रहा है, तो क्या मुझे इसका फ़ायदा नहीं मिलना चाहिए? तो उन्होंने बोला कि नहीं सर, ये कोई रूल नहीं है, आपको जो है एक्स्ट्रा पेमेंट करनी पड़ेगी, आप क्लोज करवाना चाहते हैं नहीं करवाना चाहते। मैंने बोला मैं क्लोज करवाना चाहता हूँ, हंड्रेड परसेंट क्लोज करवाना चाहता हूँ। उसके बाद उसने जो कस्टमर केयर था उसने मेरी कॉल को जो है बोला कि मैं होल्ड पे ले लेता हूँ, मैं आपका जो रिक्वेस्ट है उसको प्रोसेस कर रहा हूँ। दो मिनट बाद उसने मुझे वापस जो बातचीत जो शुरू की और मेरे को उसने बोला कि सर अगर हम आपको जो चार्जेस लगे हैं उसको रिवर्स कर दें तो क्या आप तब भी अपने कार्ड को क्लोज करवाना चाहेंगे? तो यहाँ पर मैंने उनको ये बोला कि अगर आप मेरे इस चार्जेस को रिवर्स कर दोगे तो फिर मैं ये कार्ड कंटिन्यू कर सकता हूँ, क्योंकि आपने अननेसेसरी मुझे लगवाया। आप वैसे दिन में पचास कॉल करते, ये प्लान आया है, इसको ई एम आई कन्वर्ट करा लो। अरे जब कस्टमर आपकी फुल पेमेंट करने वाला तो आप क्या कस्टमर को भी कॉल करके ये नहीं बता सकते कि सर आपने जो है कम पेमेंट की है, आप फुल पेमेंट कर दो, आपको चार्जेस लग जाएंगे एक दिन बाद, दो दिन बाद। रोज़ दिन में दस से पंद्रह कॉल आते हैं एस बी आई बैंक की तरफ से Credit Card के लिए अपग्रेड करने के लिए, एलाइट हो या प्राइम हो, मेरे पास दोनों ही कार्ड अभी भी प्री अप्रूव्ड ऑफर में है। तो मैंने उनको बोला कि आपकी सर्विस ख़राब है, इसलिए मैं इसको बंद कराना चाहता हूँ, अपने एक्स्ट्रा चार्जेस बेकार में लगा। तो ये साढ़े तीन सौ परसेंट जो है Interest है मैंने इस तरीके से बचाया है। अब एक दो दिन में, या उन्होंने बोला कि नेक्स्ट स्टेटमेंट में ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा, मुझे रिफंड हो जाएंगे। एक बार मुझे ये पेमेंट फुल करनी पड़ेगी, नेक्स्ट टाइम जो स्टेटमेंट आएगी उसमें ये रिफंड हो जाएगा, लेकिन इससे पहले मुझे इसकी कंफर्मेशन आ जाएगी कि ये चार्जेस जो है रिफंड होंगे। तो आप भी ऐसी गलती ना करें, जब भी आपके Credit Card की जो है स्टेटमेंट आए फुल पेमेंट टाइम से पहले करें, क्योंकि अगर आपने एक रुपया भी कम किया तो आप पे जो है फाइन लग सकता है, हैवी Interest लग सकता है। और हो सकता है कि आप इस चीज़ के बारे में अवेयर ना हो, हर बार आप कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा जो है पे कर रहे हो। तो ये वीडियो में आपके साथ शेयर करने का यही मकसद था कि आपको सही से पता चले कि भाई अगर हम ऐसी कोई गलती कर देते हैं तो उसका क्या रीज़न होता है और किस तरीके से उससे हम बच सकते। तो दोस्तों इसी बात पे वीडियो को जरूर लाइक कर दे, चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया था, एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सभी से दोबारा कर रहा हूं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें और कोई सवाल आए तो कमेंट कर कर जरूर पूछ सकते हैं।